Hello everyone, welcome to my channel. आज हम लोग सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर टेन, worksheet 4 है अपना, चैप्टर 11 पेरीमीटर एंड एरिया। इसके पहले के जो क्वेश्चन है वो हम लोग सॉल्व कर लिए थे पिछले वीडियोज में। वो सब वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप तो फिर आप आई बटन को क्लिक कीजिए, यहाँ से भी आपको लिंक मिल जाएगा। चलिए हम लोग देख लें क्या कहता है question. Find the area of rhombus whose side is 13 centimetre and altitude is 2 centimetre. Okay, तो साइड दिया हुआ है रोम्बस का, हाँ, और अल्टीट्यूड दिया हुआ है। तो हम लोग जानते हैं क्या ना कि एरिया जो होता है रोम्बस का वो क्या होता है, बेस इंटू हाइट। तो रोम्बस जो होता है उसका सारा साइड यानी ऑल साइड्स इक्वल्स हो, इक्वल होते हैं। ओके, ये देखिए मैं यहाँ पे एक रोम्बस बनाया हूँ, आप यहाँ पे देख सकते हैं ना कि सारे साइड्स इक्वल्स हैं। तो यहाँ पे जो इसका, अ, बेस हो जाएगा ना उसका साइड का हो जाएगा। तो यहाँ पे जो साइड है वो अपना क्या हो जाएगा ना, बेस हो जाएगा। तो ये 13 सेंटीमीटर हुए और अल्टीट्यूड दे रखा है 2 सेंटीमीटर, दोनों को हम मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये हो गया 26 सेंटीमीटर स्क्वायर। बहुत ही इजी था क्वेश्चन अपना, तुरंत बन गया है। और अगला है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 11। ये यहाँ भी हम लोग को, अ, सेम है, रोम्बस दिया हुआ है। ओके, और यहाँ पर हम देख पा रहे हैं ना क्या एरिया अपना दिया गया है, हाँ 220.5, अ, सेंटीमीटर स्क्वायर, और अल्टीट्यूड दे रखा है 17.5 सेंटीमीटर। और हम लोग को क्या कहा गया, find the length of each side of rhombus. तो ईच साइड तो सारे साइड्स तो इक्वल होते हैं। ओके, तो हम लोग लिखेंगे अल्टीट्यूड ऑफ रोम्बस जो कि दिया हुआ है 17.5 सेंटीमीटर, और इसके बाद साइड तो अपना दिया नहीं, इसको हम लोग वाट लगा दिए हैं। आगे देखिए हम लोग क्या करेंगे ना, आ, यहाँ पे लिखेंगे एरिया ऑफ रोम्बस। तो एरिया ऑफ रोम्बस हमारे पास है 220.5 सेंटीमीटर स्क्वायर। और इसके बाद हम एरिया यहाँ पे लिख ले, लेफ्ट साइड एरिया का फॉर्मूला लिख ले। एरिया का फॉर्मूला होता है साइड इंटू अल्टीट्यूड। ओके, किस केस में, तो रोम्बस के केस में। ओके, अल्टीट्यूड। चलिए अब यहाँ पे हम लिखेंगे 220.5 और साइड अपना निकालना है तो साइड को हम लोग साइड ही लिख ले। ओके, और यहाँ पे अल्टीट्यूड कितना है, तो अल्टीट्यूड हम देख पा रहे हैं हमारे पास है, आ, 17.5। ओके, ये नोट करिए, और यहाँ पे 220.5। चलिए अब अपना आंसर आ जाएगा अगला स्टेप में। हम लोग लिखेंगे side, okay, side equal to 220.5 divide by 17.5। चलिए इसको हम डिवाइड कर लेते हैं तो क्या हमको आंसर मिल जाता है, ये हमको आंसर मिल जाता है 12.6 सेंटीमीटर। ओके, सेंटीमीटर। तो ये अपना आंसर आ गया ईच साइड, और सारे साइड्स इक्वल होंगे। हाँ, ये मैंने एक रफ डायग्राम लिया हुआ है, डायग्राम ये फिगर नहीं भी हम लोग बनाएंगे तो चलेगा, ओके, लेकिन हम लोग बना लें तो समझ में आ जाए। जैसे ये अपना अल्टीट्यूड है, ये 17.5 सेंटीमीटर है, ओके, और ये साइड है, सारे साइड्स इक्वल्स होंगे, सारे साइड इक्वल हैं, तो कोई भी एक अपना जो बेस निकलेगा वही सारा साइड हो जाएगा, ओके। तो साइड अपना निकल गया है, तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं ईच साइड, हाँ each side, hmm, each side equal to कितना, 12.6 सेंटीमीटर, ओके। चलिए हम आगे क्वेश्चन को देखेंगे। अपना है ये a diagonal of quadrilateral, a diagonal of a quadrilateral, okay, is 40 meter। ये देखिए डायगोनल दे दिया है और perpendiculars to its to it from the opposite corners, okay, opposite corner से जो परपेंडिकुलर्स हैं वो भी हम लोग दे दिया गया है। यहाँ पे हम देख सकते हैं फिगर में 8 मीटर एंड 10 मीटर रिस्पेक्टिवली। फिर कहता है फाइंड इट्स एरिया, इसका एरिया निकालना है तो बहुत ही आसान हो जाता है जब फिगर दिया हुआ रहता है तो हम लोग बड़ा आसानी से बना लेते हैं। तो यहाँ पे हम डायरेक्ट लिखेंगे एरिया ऑफ क्वाड्रिलेटरल, ओके। तो एरिया ऑफ क्वाड्रिलेटरल, ये क्वाड्रिलेटरल का नाम आप दे दीजिए, क्वाड ये जो है हमारे पास है ए बी सी डी। तो area of quadrilateral A B C D equal to half, half into इसका एक डायगोनल जो दिया हुआ है ए सी, ओके, और into sum of the perpendicular distance, जो डिस्टेंस दिया हुआ है, तो यहाँ पे डिस्टेंस हम डी, यहाँ पे हम ले लेते हैं एल, ओके, और यहाँ पे बी, और यहाँ पे ले लेते हैं हम लोग एन, हाँ कुछ भी ले सकते हैं। तो ये डिस्टेंसेस क्या क्या है, ये हमारे पास डी एल ले लिए हम लोग और प्लस में इधर से बी एन ले लिए हैं, इसको हम लोग यहाँ पे प्लस कर ले, ये फॉर्मूला होता है। अब आगे हमारे पास क्या हो गया देखिए, हाफ इंटू ए सी, ए सी का वैल्यू कितना है 40 लिखेंगे, और ये डिस्टेंस कितना है 8, और दूसरा डिस्टेंस कितना है 10, ओके, नोट कर लिए। चलिए हम 2 से यहाँ पे कैंसिल आउट कर लेते हैं, ये हो जाएगा कैंसिल 20 टाइम्स में, ओके, तो ये कैंसिल हो गया है। अब आगे देखिए हमारे पास यहाँ पे बच गया है 20, और ये दोनों को ऐड कर लेते हैं तो कितना होता है 18, ओके। अब अगर इसको हम मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या होता है आप बता दीजिए, एटीन टू या थर्टी सिक्स, तो एक जीरो पुट कर लेंगे, दैट इज़ 360, आ, ये तो मीटर में सब दे रखा है, ओके, तो 360 मीटर स्क्वायर, ये क्या आ गया अपना area of the quadrilateral, okay. Next हम लोग बात कर लेंगे क्वेश्चन नंबर 13, उसके बाद यहाँ पे हो जाएगा या worksheet मेरा फिनिश, ओके। आइए, तो ये भी इजी ही है। यहाँ पे हम लोग को कहा गया है find the area of a rhombus, तो ये रोम्बस दे रखा है और इसमें ना हम लोगों को कहा गया है एरिया निकालना है और दिया हुआ क्या है, डायगोनल्स, डायगोनल्स दिए हुए हैं। किस कितना है, 15.2 सेंटीमीटर एंड 24 सेंटीमीटर रिस्पेक्टिवली, और फिगर भी दे दिया हुआ है। तो फिगर का तो नाम यहाँ पे हम लिखे नहीं, आप यहाँ पे लिख लेंगे हम लोग। ओके, ऐसे बुक में तो दे रखा है, तो क्वेश्चन भी जो आएगा एग्जाम में उसमें भी दे र-, दिया रहेगा, तो हम लोग को ज़्यादा परेशानी नहीं होगी। ओके, चलिए हम लोग यहाँ पे लिख लेते हैं। तो हम लोग क्या लिखेंगे ना, area of rhombus A B C D. तो एरिया क्या होता है रोम्बस का, half into product of diagonals. Okay, तो यहाँ पे जो डायगोनल है आप यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं D one into D two. Okay, तो यहाँ पे आप देखिए हाफ और डी वन, डी वन हम किसी एक को मान लें, जैसे हम मान लेते हैं ए सी को। ओके, ए सी को मान लिए पहला डायगोनल, और दूसरा डायगोनल हम मान लेते हैं बी डी को, किसी को भी मान सकते हैं। तो हाफ, ओके, और इसके बाद ए सी का वैल्यू आप देखिए 24 है, हम लोग लिखेंगे। और इसके बाद हमारे पास यहाँ बी डी का वैल्यू है 15.2, ओके सेंटीमीटर। तो ये जो वैल्यू मेरा आएगा वो सेंटीमीटर स्क्वायर में आ जाएगा। तो ये तो अपना कैंसिल आउट हो रहा है, हम लोग कर लेते हैं, 12 टाइम में चला जाएगा ये। हाँ, अब देखिए आगे हमारा हो गया 12 से मल्टीप्लाई करना है, तो 12 टू जा कितना होता है, 12 टू जा हो गया 24, और 12 इसके बाद पूरा हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं एक साथ में। मल्टीप्लाई करना बहुत ही आसान है। ट्वेल्व टू जा कितना हो गया 24, कैरी ओवर कितना हो गया हमारे पास 2। ओके, और 12 को 5 से मल्टीप्लाई कर लिए तो 60 और 2 62 हो गया, 2 पुट कर लिए, अब 6 हमारे पास कैरी ओवर हो जाएगा। और इधर हम कर ले ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व और 6 ये अपना जो था तो 12 और 6 हो गया 18, और डेसिमल पॉइंट यहाँ पे 1 डिजिट के बाद तो हम यहाँ पे रख लेंगे। तो ये हमारे पास क्या हो गया, हमारे पास रिजल्ट बन के आ जाता है 182.4 सेंटीमीटर स्क्वायर। ये क्या आ गया, area of the rhombus. Okay, तो इस तरह से हम लोग यहाँ worksheet 4 के सारे क्वेश्चंस को सॉल्व कर लिए हैं। So I hope this video will helpful for you. So please like this video and share with others and do some comments. Also do subscribe my YouTube channel and hit the bell icon for upcoming videos. Thanks for watching. Have a glorious day ahead.